अब हम अध्ययन करेंगे बारहवीं बायोलॉजी के अंतर्गत ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज, इसके अंतर्गत पार्ट थ्री, मतलब जो टेस्ट नंबर थ्री थे उसका ऑब्जेक्टिव का अध्ययन यहाँ पर हम लोग करेंगे। ठीक है, इससे पहले हम लोग टेस्ट वन, टेस्ट टू का अध्ययन कर लिए हैं। अब यहाँ पर बचा हुआ है टेस्ट थ्री और टेस्ट फोर। ठीक है, तो अब अध्ययन करते हैं टेस्ट थ्री का पहला क्वेश्चन, डायबिटीज मेलिटस, मतलब ये शुगर रोग है, मतलब ये मधुमेह है, डायबिटीज़। आप लोगों को पता होगा कि डायबिटीज़ क्यों होता है। डायबिटीज़ होने का मूल कारण होता है इंसुलिन हार्मोन की कमी। आप सबको पता होगा कि हमारे शरीर में पेनक्रियास नामक आर्गन होता है, अग्नाशय आर्गन होते हैं। इसके अंदर में एक और आर्गन होती है, islets of Langerhans, islets of Langerhans. इस आइलेट्स ऑफ लेंगरहेंस में चार प्रकार की सेल्स पाई जाती है, अल्फा, बीटा, डेल्टा और उसमें एक और होती है गामा। ठीक है, इसको भी कई बार एक बार पूछा गया था कि आइलेट्स ऑफ लेंगरहेंस में कितनी प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है, तो चार प्रकार की पाई जाती है, जिसमें विशेष रूप से दो का अध्ययन किया जाता है, अल्फा सेल्स और बीटा सेल्स। जो बीटा सेल्स होती है वही इंसुलिन नामक हार्मोन का क्या करती है, सिक्रेशन करती है। और इंसुलिन हार्मोन का कार्य होते हैं ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में चेंज करना। ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में चेंज करना इंसुलिन हार्मोन का कार्य है। और इंसुलिन हार्मोन का सेक्रेशन होता है बीटा सेल्स से। तो मान लो कहने चाहिए हमारे शरीर में बीटा सेल्स की कमी हो जाती है, बीटा सेल्स की कमी हो जाती है तो इंसुलिन हार्मोन का निर्माण नहीं हो पाएगा। फलतः हमारे शरीर में जो भी ग्लूकोज बनेगा वो ग्लाइकोजन में चेंजेज नहीं हो पाती है, और ग्लाइकोजन में चेंजेज नहीं हो पाती है तो हमारे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, मतलब रक्त मीठे हो जाएंगे। तो रक्त का मीठा होना ही क्या कहलाता है, शुगर रोग, डायबिटीज मेलिटस। ठीक है जी, मधुमेह, शर्करा रोग कहते हैं। जैसे सामान्य में कितना होना चाहिए, तो जैसे कि 110 के आसपास होना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति में 150 हो गया, 200 हो गया, 250 हो गया, 300 हो गया, मतलब ये इसकी जितनी अधिक मात्रा बढ़ती जाती है उतनी कहना चाहिए शुगर क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। और किसी व्यक्ति को यदि शुगर डिसीज़ है तो यदि लंबे दिनों तक है, एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल तक, तो इस बीच में कहना चाहिए हमारा रक्त क्या होता है, मीठा होता है और पूरे शरीर के आर्गन रक्त में डूबी हुई पाई जाती है। तो मीठे रक्त में डूबी हुई पाए जाने के कारण हमारे जो हार्ट होते हैं, लीवर होते हैं, किडनी होते हैं या कोई अन्य आर्गन क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, डेथ हो जाते हैं। इसी कारण देखा जाता है कई व्यक्तियों का किडनी खराब हो जाता है। तो हम लोग बोलते हैं कि किडनी कैसे खराब हो गया, तो उसका कारण होता है कि उस व्यक्ति को लंबे समय तक क्या रोग है, डायबिटीज़ है, मधुमेह है, तब इस प्रकार की स्थिति उत्पन्न होती है। तो उत्तर क्या आ जाएगा, डी, अग्नाशय में बीटा सेल्स की कमी, क्योंकि बीटा सेल्स से इंसुलिन हार्मोन की उत्पत्ति होती है। अल्फा सेल्स भी याद रख लेंगे, अल्फा सेल्स से ग्लूकागोन हार्मोन उत्पन्न होते हैं। अल्फा सेल्स से ग्लूकागोन नामक हार्मोन उत्पन्न होते हैं और ग्लूकागोन का कार्य आप लोग जस्ट इंसुलिन के विपरीत जानना। इंसुलिन का कार्य होता है ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में, तो ग्लूकागोन का कार्य होता है ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करना। क्लियर। सेकंड क्वेश्चन है, भारत में पल्स पोलियो अभियान प्रारंभ किया गया था, तो उत्तर है ए, उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में। क्लियर। तीसरा क्वेश्चन है, तंबाकू के धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड पाई जाती है, सी ओ कार्बन मोनोऑक्साइड पाई जाती है, ठीक है, तो इसका उत्तर है बी, रक्त की ऑक्सीजन वहन क्षमता को कम करती है। यदि आप कहना चाहिए आप ऐसे स्थानों में होते हैं जहां पर ओ टू भी है और सी ओ भी है, मतलब ऑक्सीजन भी है और कार्बन मोनोऑक्साइड भी है, तो हमारे आरबीसी में जो हीमोग्लोबिन पाई जाती है, ये हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़कर सी ओ से क्रिया कर लेते हैं, मतलब ऑक्सी हीमोग्लोबिन नहीं बनाते हैं, एच बी सी ओ बना लेते हैं, एच बी सी ओ। तो हमारे रक्त में ऑक्सीजन की वहन क्षमता क्या हो जाती है, कम हो जाती है, क्योंकि हीमोग्लोबिन ही कहना चाहिए ऑक्सीजन का क्या करती है, परिवहन करती है। तो यदि आपको सी ओ भी मिल जाएगा तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ देती है, इनके साथ ज़्यादा हुले हो जाती है, जिनके कारण हमारे शरीर में रक्त में ऑक्सीजन की वहन क्षमता क्या हो जाती है, कम हो जाती है। क्लियर। आगे है, धूम्रपान हानिकारक है। धूम्रपान हानिकारक है क्योंकि इससे पैदा होते हैं बहुचक्रीय एरोमेटिक हाइड्रोजन, जिनसे क्या हो सकता है, कैंसर। वैसे सामान्य शब्द है, कई बार गांव में भी बोलते हैं, अशिक्षित व्यक्ति भी बोलते हैं कि जो, जो ज़्यादा धूम्रपान करेंगे, ज़्यादा स्मोकिंग करेंगे तो क्या हो सकता है, कैंसर हो सकता है। क्लियर। आगे, कार्सिनोजेनिक मतलब कैंसरजनक कारक है। कार्सिनोजेनिक एक कैंसर का प्रकार है ये कार्सिनोजेनिक, तो कैंसरजनक कारक है, मतलब आपको बताना है इन चारों में से कौन कैंसर का कारक है। पहला ऑप्शन है एक्सरे, अल्ट्रावायलेट रे, निकोटीन, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर उत्तर है उपरोक्त सभी। आप लोग बोलेंगे कि एक्सरे से कैसे हो सकता है? एक्सरे से तो हम लोग कहना चाहिए जब शरीर में कहीं दर्द होता है या फिर कहीं बोन टूट गया है तो एक्सरे से पता करते हैं। अल्ट्रावायलेट किरणें भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। ये मेडिसिनल तो है, मेडिसिन उपयोगी तो है, लेकिन आप लोग जानते होंगे किसी भी मेडिसिन का ज़्यादा उपयोग करते हैं तो शरीर के लोग क्या हो जाते हैं, वो पॉइजन हो जाते हैं। वैसे ड्रग्स मतलब औषधि, औषधि इंग्लिश में ड्रग्स, और ये ड्रग्स मतलब औषधि कब कहलाते हैं, जब इसका आप नियमित मात्रा में सेवन करेंगे, जितना चाहिए उतना। यदि आप इसको कहना चाहिए डेली उपयोग करेंगे, डेली उपयोग करेंगे तो शरीर के लिए क्या बन जाते हैं, पॉइजन बन जाते हैं। तो कहा जाता है जो एक्सरे होते हैं, सोनोग्राफी होते हैं, एमआरआई होते हैं, सीटी स्कैन होते हैं, इसको बार-बार नहीं कराया जाता है, क्योंकि जिस आर्गन का आप कराएंगे वहाँ पर कैंसर उत्पन्न हो सकते हैं। निकोटीन ये तो तंबाकू में पाई जाती है, तो उत्तर है डी। लीवर सिरोसिस मतलब यकृत का रोग किसके लगातार सेवन से होता है? इसको तो कोई भी बता सकता है। ये शब्द तो गांव में भी प्रचलन में है कि ये व्यक्ति ज़्यादा अल्कोहल ले रहा है, ज़्यादा शराब पी रहा है, इनके लीवर में क्या हो सकता है, कैंसर हो सकता है, लीवर खराब हो सकता है। तो लीवर सिरोसिस यकृत रोग। क्लियर। आगे है अल्कोहल लगातार लेने से कौन सा लक्षण नहीं दिखेगा? अल्कोहल यदि कोई व्यक्ति लगातार ले रहे हैं तो कौन सा लक्षण नहीं दिखेगा? रक्त वाहिनियों का फूलना, ब्लड वेसिल का फूलना, ये दिखेगा। लीवर द्वारा वसा का संश्लेषण, ये भी होगा। लीवर द्वारा वसा का संश्लेषण होता है, जिसके कारण कई बार ये देखा गया है जो अल्कोहल लेने वाले व्यक्ति है, शराब लेने वाले जो व्यक्ति है, जिनमें अल्कोहल की मात्रा कम होती है, वह व्यक्ति मोटे हो जाते हैं। निम्न रक्त शर्करा, ये भी सही है। लीवर द्वारा प्रोटीन का संश्लेषण, यही गलत है। लीवर द्वारा प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है, लीवर द्वारा वसा का संश्लेषण होता है, जिसके कारण लीवर आगे चलकर खराब हो जाती है। आमाशय में शोथ, ये भी होता है। पैसे की बर्बादी, ये भी होता है। पारिवारिक कलह, ये भी होता है। क्लियर।
आज के डेट अभी पटाबो, आज तो सात सौ तीस पटाबो।
आगे है निम्न में से ये ड्रग,
फिर दस रुपया फिर फिर दस होही तो
निम्न में से ये ड्रग ओपिएट या ओपिएट्स, नारकोटिक, अफीम, मॉर्फिन, कोडीन, हीरोइन, ये सब ड्रग है।
सात सौ तीस रुपया
अफीम, मॉर्फिन, कोडीन, हीरोइन, नारकोटिक, ये सब ड्रग है।
ले तो भेज दे तोर मोबाइल चला
ये ड्रग किस लिए लिए जाते हैं?
हाँ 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 बढ़ ठीक है पटा दे रहो तो कम से कम
ठीक है, तो उत्तर यहाँ पर है सी, ये दर्दनाशक और निद्राकारी होते हैं।
क्या होते हैं? दर्दनाशक निद्राकारी, क्योंकि उत्तेजक औषधि नहीं है। बिना निद्रा के तनाव को कम करता है ये भी नहीं है। निद्राकारी चिंतानाशक ये भी नहीं है। जो अफीम होते हैं, मार्फिन होते हैं, कोडिन होते हैं, हीरोइन होते हैं, ठीक है, ओपिएट्स ये नारकोटिक्स होते हैं, ये होते हैं दर्दनाशक निद्राकारी, मतलब जो दर्द होते हैं शरीर में उसको दूर करते हैं, और ये निद्राकारी मतलब नींद भी आते हैं। ठीक है जी। हालांकि ये सब कहना चाहिए ड्रग है, कानूनन अपराध है, केवल मेडिसिन रिसर्च के लिए इसका उपयोग किया जाता है, अफीम, मार्फिन, कोडिन, हीरोइन, इन सब का। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चिंतानाशक निद्राकारी औषधि है, तो उत्तर है डायज़ेपाम। आप लोग सुने होंगे मेडिसिन एक आता है मेडिकल दुकान में, यदि कोई भी व्यक्ति बिना पर्ची के जाते हैं और मेडिकल दुकान वाले यदि पहचान नहीं है तो डायज़ेपाम जनरली नहीं देते हैं, क्योंकि ये होते हैं निद्राकारी औषधि। निद्राकारी औषधि मतलब इसको लेने के बाद नींद आते हैं। और ये चिंतानाशक मतलब कोई भी व्यक्ति बहुत चिंताग्रसित होते हैं तो उसको जनरली तौर पर रात्रि में नींद भी नहीं आते हैं, तो कहना चाहिए टेबलेट लेते हैं डायज़ेपाम या फिर वेलियम का, अलग अलग कंपनी अलग अलग नामों से इसका कहना चाहिए उत्पादन करती है। डायज़ेपाम एक सामान्य शब्द है, वेलियम नाम से भी कहना चाहिए मार्केट में बिकते हैं। ये होते हैं चिंतानाशक निद्राकारी, मतलब जो चिंता होते हैं उसका नाश कर देते हैं और अच्छी से नींद आती है। लेकिन लगातार लेने से वह व्यक्ति डायज़ेपाम के प्रति क्या हो जाते हैं, आदी हो जाते हैं, और जब तक नहीं लेंगे तब तक नींद उसको नहीं आती है, अतः इसको हमको नहीं लेना चाहिए। क्लियर। आगे, चाय, कैफीन, पत्ती, कॉफ़ी, कैफीन, बीज, कोको, कोकीन, पत्ती, ये सभी कौन सी औषधि है? तो आपको बताना है जो चाय होते हैं, कॉफ़ी होते हैं और कोको। चाय, कॉफ़ी, कोको। चाय मिलते हैं पत्ती से, कॉफ़ी मिलते हैं बीज से और कोको मिलते हैं पत्ती से। चाय में कैफीन होते हैं, कॉफ़ी में कैफीन होते हैं और कोको में कोकीन होते हैं। ये सब क्या है तो आपको बताना ये सब उत्तेजक औषधि है। चाय तो हम लोग सभी लेते हैं, यदि कोई व्यक्ति को थकावट लग रहा है, यदि उसको कहना चाहिए चाय दे देते हैं तो पीने के बाद वो कुछ समय के लिए क्या हो जाते हैं, वो उत्तेजित हो जाते हैं। ठीक है, तो ये है उत्तेजक औषधि, मतलब स्फूर्ति आ जाती है पीने के बाद कुछ समय के लिए। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, जो गांजा होते हैं, भांग, चरस मतलब मेस्कालिन, ये कौन सी औषधि है?
गांजा, भांग, चरस, चरस मतलब मेस्कालिन, ये कौन सी औषधि हैं? ठीक है, ये होते हैं उपरोक्त सभी, मतलब इसको इंग्लिश में साइकेडेलिक या फिर हेल्यूसिनोजेन कहा जाता है और शाब्दिक हिंदी में कहा जाता है भ्रम उत्पन्न करने वाली। मतलब ये जो गांजा है, भांग है, चरस है, मेस्कालिन है, इन सब को यदि कोई व्यक्ति ज़्यादा मात्रा में ले लेता है तो उसको भ्रम उत्पन्न हो जाते हैं। उसको ये भी पता नहीं होता है कि कौन उत्तर है, कौन दक्षिण है, कौन पूर्व है, कौन पश्चिम है, मतलब एक प्रकार से उसमें भ्रम उत्पन्न हो जाते हैं। ठीक है जी, इसी कारण ये सब नहीं लिए जाते हैं। आगे है एलएसडी का फुल फॉर्म। एलएसडी का पूरा नाम क्या है? तो पूरा नाम होता है B lysergic acid diethyl amide. इसको भी कई बार कंपटीशन परीक्षा में पूछे जाते हैं। एलएसडी का फुल फॉर्म क्या है? लाइसर्जिक एसिड डाईएथिल एमाइड मतलब बी। ये एक कवक से प्राप्त होते हैं। ये कहना चाहिए क्लीविसेप्स परफ्यूरिया, क्लीविसेप्स परफ्यूरिया नामक एक कवक होते हैं। उस कवक से कहना चाहिए अर्गोट नामक डिसीज होता है। राई के पौधों में अर्गोट नामक डिसीज होता है उस कवक से, क्लेविसेप्स परफ्यूरिया, उसी कवक से ये एलएसडी प्राप्त होते हैं। क्लियर। आगे है आजकल के युवा शरीर में हल्के सनसनी तथा रोमांच पैदा करने के लिए किस ड्रग या किस औषधि को लेते हैं? आजकल के कहने चाहिए जो युवा होते हैं शरीर में हल्की सनसनी एवं रोमांच पैदा करने के लिए किस ड्रग को लेते हैं? तो उत्तर यही है LSD, lysergic acid diethyl amide, ये कवक से प्राप्त होते हैं। आप लोग देखे होंगे जो बड़े-बड़े कहना चाहिए क्लब होते हैं बड़े-बड़े शहरों में, वहाँ पर कहना चाहिए जो मेल फीमेल होते हैं वहाँ पर कहना चाहिए रोमांच करते हुए देखे जाते हैं, तो वो कौन सा ड्रग लिए रहते हैं? ठीक है, तो वो लिए रहते हैं एलएसडी। इंसोम्निया, इंसोम्निया क्या है? तो नींद ना आना। यदि किसी व्यक्ति को नींद नहीं आती है रात्रि में तो वो इंसोम्निया रोग है। इसी के लिए कहना चाहिए डायज़ेपाम वेलियम लिए जाते हैं जो चिंतानाशक और निद्राकारी होते हैं। निद्राकारी तो कहना चाहिए अफीम, मार्फिन, कोडिन भी होते हैं, लेकिन वो होते हैं निद्राकारी प्लस दर्दनाशक। क्लियर। आगे है धतूरा। धतूरा पौधे तो सभी देखे होंगे। धतूरा पौधे से क्या प्राप्त होता है? विभ्रमित, मतलब धतूरा के पौधे के जो फूल होते हैं, बीज होते हैं, उसको यदि कोई व्यक्ति ले लेते हैं तो कहना चाहिए कुछ समय के लिए क्या हो जाते हैं? विभ्रमित। क्या हो जाते हैं? मतलब चिंतानाशक नहीं, दर्दनाशक नहीं, उद्दीपक नहीं, वो होते हैं विभ्रमित, भ्रम उत्पन्न कर देते हैं।
कोरोना रोग हो गया या हो जाने का अविवेकी भय कहलाता है। जैसे कि आजकल ये चल रहा है, किसी व्यक्ति को यदि सर्दी आ गया, खांसी आ गया, तो उसको लगता है कि मेरे को कहीं कोरोना हो गया है। मन में एक डर सा समा जाता है कि ये रोग हो गया है। तो एक प्रकार से वो फोबिया है, डर है, भय है। तो क्या बोलेंगे ये, चूंकि कोरोना एक रोग है तब इसको बोलेंगे पैथोफोबिया। पैथोफोबिया मतलब रोग हो गया, इसका एक डर है ये। क्लियर? कोरोना फोबिया भी कह सकते हैं। सत्रह आगे क्वेश्चन है, रिहेबिलिटेशन क्या है? रिहेबिलिटेशन क्या है? रिहेबिलिटेशन का अर्थ होता है जैसे कोई व्यक्ति बहुत अधिक ड्रग लेता है या फिर कहना चाहिए व्यसन से ग्रसित है, चाहे वह औषधि से व्यसन से ग्रसित हो, चाहे अल्कोहल से हो, चाहे तंबाकू से हो, चाहे भी अन्य से। युवा अवस्था में व्यसन एक चैप्टर है, एडल्सन एंड एडिक्शन, युवा अवस्था में व्यसन। तो कहना चाहिए या तो ड्रग्स के प्रति होते हैं औषधि, या फिर अल्कोहल, या फिर तंबाकू, या फिर आजकल विभिन्न प्रकार के पान गुटखा पहुंचा गए हैं। ठीक है, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा लेता है, बहुत ज़्यादा लेता है, लेकिन बाद में कहना चाहिए उनके जो दिमाग होते हैं सही स्थिति में आते हैं कि हाँ वास्तव में मेरे को ये सब नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इनसे पैसा की बर्बादी, घर में कलह, हर जगह मान सम्मान में कमी, कहीं पर गिर जाना, कहीं पर सो जाना, तो उसको कहना चाहिए अपनी पूर्व अवस्था में आ जाती है। तो जो व्यसन होते हैं, एडिक्शन होते हैं, उसको पूरी तरह से छोड़कर अपनी पूर्व अवस्था में आ जाती है, तब उसको कहा जाता है रिहेबिलिटेशन, मतलब सब व्यसन को छोड़कर अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ जाना। क्लियर? आगे है cholesterol, androgen, oestrogen, glucocorticoids, mineralocorticoids, ये सब किसके उदाहरण हैं? तो ये सब कहना चाहिए डी मतलब ए और बी, ये स्टेरॉइड्स मतलब लिपिड है। जो एंड्रोजन होते हैं, एस्ट्रोजन होते हैं, कोलेस्ट्रॉल होते हैं, ग्लूकोकार्टिकोइड होते हैं, मिनरलोकॉर्टिकोइड होते हैं, ये सब कहना चाहिए जंतु एवं पौधों के शरीर में पाए जाने वाली एक वसा है, एक लिपिड्स है, जिसे स्टेरॉइड्स भी कहा जाता है। ठीक है, जैसे हम लोग बोलते हैं कि कोलेराइ-, कोलेराइ-, कोलेस्ट्रॉल शरीर के लिए हानिकारक है। कोलेस्ट्रॉल क्या होता है? एक वसा पदार्थ है जो शरीर के लिए क्या होती है? हानिकारक होती है, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में यदि हम लोग कोलेस्ट्रॉल लेते हैं तो जो ब्लड वेसिल होते हैं उसमें जाकर चिपक जाती है और ब्लड सर्कुलेशन में कहना चाहिए दिक्कत होता है, तो वहाँ पर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक बढ़ जाती है तो बीपी क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। बीपी अधिक बढ़ने के कारण ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है और हाई के कारण आगे चलकर कहना चाहिए पैरालिसिस या फिर लकवा हो जाने की संभावना बनी रहती है। लेकिन ये भी माना जाता है कोलेस्ट्रॉल, ये जो एंड्रोजन एस्ट्रोजन जैसे सेक्स हार्मोन होते हैं, उनके उत्पन्न होने के लिए कोलेस्ट्रॉल क्या होते हैं, आवश्यक होते हैं। तो इन सब का कहना चाहिए सीमित मात्रा में ही उपयोग होना चाहिए, ज़्यादा मात्रा में उपयोग नहीं होना चाहिए। तो उत्तर है डी, स्टेरॉइड्स एवं लिपिड्स। आगे है वह कौन सा मेडिसिन है, वह कौन सा मेडिसिन है जिसे विभिन्न सूक्ष्म जीवों से प्राप्त किया जाता है, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म से प्राप्त किया जाता है और विभिन्न माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ही नष्ट करने के लिए इसको बनाया जाता है। और इसका निर्माण कहना चाहिए 1928 में सबसे पहली बार अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था और इसे एक कवक से बनाया गया था। तो उत्तर आप लोगों को स्वतः मिल गया होगा, क्योंकि हमको पता है विश्व का प्रथम एंटीबायोटिक्स क्या होता है, पेनिसिलिन। विश्व का प्रथम एंटीबायोटिक्स का नाम क्या है, पेनिसिलिन। इसका खोज किसने किया था 1928 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग नामक साइंटिस्ट ने। और उन्होंने इसका खोज किस कवक में किए थे, जो पेनिसिलियम नोटेटम नामक कवक से, पेनिसिलियम नोटेटम नामक कवक से प्राप्त किए गए। ठीक है, यहाँ से कई क्वेश्चन आते रहते हैं, जैसे कि जो एंटीबायोटिक्स होते हैं वो प्राथमिक उत्पाद ना होकर सेकेंडरी उत्पाद होते हैं। क्या होते हैं, सेकेंडरी उत्पाद होते हैं। ठीक है, एंटीबायोटिक्स शब्द किसने दिए थे, तो वेक्समैन नामक साइंटिस्ट ने दिए थे। वे 1944 में सेकंड एंटीबायोटिक्स का खोज किए थे, स्ट्रेप्टोमाइसिन का खोज किए थे। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, टेरेटोजिन एक मेडिसिन है जिसका उपयोग महिलाओं द्वारा पेट दर्द या उल्टी रोकने के लिए किया जाता है। ये सामान्यतः हानिकारक है क्योंकि एक मेडिसिन है टेरेटोजेन, थैलिडोमाइड के रूप में बिकता है या फिर अन्य नामों से बिकता है, एक मेडिसिन है जिसका उपयोग फीमेल द्वारा पेट दर्द या फिर उल्टी रोकने के लिए किया जाता है। ये सामान्यतः हानिकारक क्यों है? ये सामान्यतः हानिकारक क्यों है? तो उत्तर है D, A B C D E आ जाएगा, उपरोक्त सभी। मतलब यदि कहना चाहिए फीमेल के द्वारा गर्भावस्था के दौरान ये टेरेटोजन नामक मेडिसिन को लिया जाता है तो उनके जो भ्रूण है, गर्भ में जो एम्ब्रियो है, वो असामान्य भ्रूण उत्पन्न हो सकते हैं। भ्रूण में फोकोमेलिया नामक डिसीज हो सकता है।
भ्रूण के जो प्रत्यारोपण है, इम्प्लांटेशन है, वो रुक सकता है। मतलब वही डक्ट से चार पाँच दिनों के बाद गर्भाशय में जाकर प्रत्यारोपित होते हैं, इम्प्लांटेशन होते हैं, वो भी रुक सकते हैं। भ्रूण में फोकोमेलिया नामक डिसीज हो सकते हैं। शिशु में अंग निर्माण की क्रिया होती है, उसमें बाधा उत्पन्न हो सकते हैं। भ्रूण असामान्य उत्पन्न हो सकते हैं। क्लियर? तो उत्तर आ जाएगा उपरोक्त सभी। तो वास्तव में इतने सारे हानिकारक है तो इनको क्यों लिया जाता है? तो इसको कहना चाहिए फीमेल द्वारा जाने अनजाने में इसको लिए जाते हैं, ठीक है। क्योंकि जो फीमेल होते हैं गर्भावस्था के दौरान पेट में दर्द या फिर उल्टी होते हैं, तो उसको रोकने के लिए टेरेटोजिन, टेरेटोजिन, थैलिडोमाइड या फिर अन्य नामों से बिकता है, इस मेडिसिन को जाने अनजाने में लेते हैं, जिसके कारण ये सब डिसीज उत्पन्न हो सकते हैं। क्लियर? आगे है, यदि एक महिला जो कहना चाहिए गर्भावस्था के दौरान यदि कहना चाहिए अल्कोहल का लगातार सेवन करती है, तब क्या स्थिति उत्पन्न हो सकते हैं? तो इसका उत्तर है सी, इसका उत्तर है सी, मतलब भ्रूण में फीटल अल्कोहल सिंड्रोम हो सकता है। फीटल मतलब भ्रूण, इसका जस्ट अभी आप लोग को ऊपर में बताया था मैं, ठीक है। भ्रूण असामान्य हो सकते हैं तो फीटल अल्कोहल सिंड्रोम हो सकते हैं। क्लियर? इसी कारण कहना चाहिए इस दौरान अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए या फिर अल्कोहल का ही सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि अल्कोहल लेने के कारण यदि कोई व्यक्ति मेल हो चाहे फीमेल, यदि इसका लगातार सेवन करते हैं तो आगे चलकर कहना चाहिए जो लीवर होते हैं, लीवर सिरोसिस मतलब लीवर क्या हो सकते हैं, खराब हो सकते हैं, जिसके कारण उस व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। क्लियर? आगे है, निम्न में से कौन सा रोग रक्त कैंसर के नाम से भी जाना जाता है? तो उत्तर है जैसे कि लुकोपेनिया, लिकोडर्मा, लिकोसाइट्स और ल्यूकेमिया। तो यहाँ पर उत्तर है डी, ल्यूकेमिया, ब्लड कैंसर, जिसमें डब्ल्यूबीसी की मात्रा आवश्यकता से अधिक हो जाती है। हम लोग बोलते हैं डब्ल्यूबीसी हमारे शरीर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि डब्ल्यूबीसी से ही इम्यून सिस्टम मजबूत होती है, क्योंकि जो लिम्फोसाइट्स होते हैं, बी सेल्स होते हैं, टी सेल्स होते हैं, सब ये डब्ल्यूबीसी से ही रिलेटेड है। तो हमारे शरीर में डब्ल्यूबीसी कहना चाहिए ज़्यादा होना अति आवश्यक है। यदि किसी के शरीर में डब्ल्यूबीसी की मात्रा कम है तब उनके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या होती है, कम होती है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा रहना चाहिए। जैसे आरबीसी की मात्रा हमारे शरीर में कितने होती है, साढ़े पाँच मिलियन के आसपास मेल में, मतलब पचपन लाख होना चाहिए आरबीसी, पचपन लाख, साढ़े पाँच मिलियन, साढ़े पाँच मिलियन होना चाहिए, ठीक है। मेल में, फीमेल में लगभग पाँच मिलियन, पचास लाख प्रति क्यूबिक मिलीमीटर में, प्रति क्यूबिक मिलीमीटर में मेल में साढ़े पाँच मिलियन और फीमेल में पाँच मिलियन। यदि उस रेंज से यदि कम होते हैं और आवश्यकता से ज़्यादा होते हैं तो वहाँ पर भी कहना चाहिए डिसीज़ माना जाएगा। उसी प्रकार से डब्ल्यूबीसी की मात्रा होनी चाहिए मेल फीमेल में पाँच से नौ हज़ार, ज़्यादा नहीं, पाँच से नौ हज़ार प्रति क्यूबिक मिलीमीटर में। अब हम लोग बोलेंगे कि डब्ल्यूबीसी अधिक होना चाहिए क्योंकि इनसे इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या होती है, स्ट्रांग होती है। और हम लोग इसको बढ़ाने का सोचेंगे और सोचेंगे कि नहीं ये पंद्रह हज़ार प्रति क्यूबिक मिलीमीटर होना चाहिए। तो यदि पंद्रह हज़ार होते हैं तब कहना चाहिए वो ब्लड कैंसर है, ल्यूकेमिया एक कैंसर हो जाएगा। Clear. Bone marrow cancer tumour से प्राप्त सेल क्या कहलाते हैं, इसको भी एक बार नीट में पूछा गया था। बोन मेरो, बोन मेरो जो लिम्फोसाइट्स बोन मेरो सेल्स में प्रवेश करते हैं वही बी सेल्स बनाते हैं। जो लिम्फोसाइट्स बोन मेरो सेल्स में प्रवेश करते हैं वही बी सेल्स बनते हैं और बी सेल्स ही एंटीबॉडी का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। लेकिन जो बोन मेरो है, अस्थि मज्जा है, अस्थि मज्जा बोन मेरो हमारे शरीर की जो बड़ी बड़ी अस्थियाँ होती है, ह्यूमर होती है, फीमर होती है, टिबियोफिबुला, रेडियस अल्ना, मुख्य रूप से कहना चाहिए फीमर, जांघ की अस्थियाँ जो शरीर की सबसे बड़ी अस्थियाँ हैं, और ह्यूमर जो कहना चाहिए अपने हैंड में पाई जाती है, ठीक है। इनके अंदर में कुछ टिश्यू पाई जाती है रेड कलर की, उसको रेड बोन मेरो कहा जाता है। Red bone marrow, bone marrow यही कहना चाहिए आरबीसी का निर्माण करते हैं। Red bone marrow, red bone marrow, लाल अस्थि मज्जा। तो ये जो बड़ी बड़ी अस्थियां होती हैं उनके अंदर में बोन मेरो सेल्स पाई जाती है। यदि इसी बोन मेरो में कहना चाहिए कैंसर हो जाती है, ट्यूमर हो जाती है, तो बोन मेरो कैंसर ट्यूमर से प्राप्त सेल क्या कहलाते हैं? तो बोन मेरो कैंसर या बोन मेरो ट्यूमर से प्राप्त सेल क्या कहलाएंगे? तो यहाँ पर उत्तर है बी, माइलोमास। बोन मेरो कैंसर से प्राप्त सेल क्या कहलाती है? माइलोमास। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, गलत कथन पर विचार कीजिए। गलत कथन पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर ऑप्शन की संख्या आठ है, तो आपको प्रत्येक ऑप्शन को ध्यानपूर्वक पढ़ना पड़ेगा और आपको ध्यान देना होगा कि यहाँ पर गलत कथन पर आपको विचार करना है। क्लियर। तो यहाँ पर सभी ऑप्शन को एक के बाद एक देखते हैं।
कैंसर उत्पन्न करने वाले जीन अंकोजीन कहलाते हैं, सही। कैंसर उत्पन्न करने वाले जीन अंकोजीन कहलाते हैं, क्योंकि विज्ञान की वह शाखा, विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कैंसर अध्ययन किया जाता है अंकोलॉजी कहलाते हैं, और जीन को अंकोजीन, सही। अंकोजीन की खोज बिशप एंड वर्मुस नामक साइंटिस्ट ने किए थे, ये भी सही। तीसरा, कैंसर मतलब अनियंत्रित सेल डिवीजन, ये भी सही, क्योंकि कैंसर का परिभाषा ही यही होता है। कोशिका में जो नियमित विभाजन होती रहती है, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, ऐसे नहीं होता है। जो सेल होती है उसमें जो सेल डिवीज़न अनियंत्रित हो जाती है, मतलब कुछ ही सेकंड में करोड़ों बार हो सकती है, तो वहाँ पर एक कोशिका का गुच्छा बन जाएगा, तो ये भी सही। फोर्थ, कैंसर सेल पोषण के लिए सामान्य सेल से ही कंपटीशन करते हैं, ये भी सही। जो जो सामान्य सेल होते हैं वही कैंसर सेल में बदलते हैं कैंसर होने पर। जो कैंसर सेल होते हैं तो आसपास में जो सामान्य सेल रहेंगे उसी से पोषण के लिए क्या करेंगे, कंपटीशन करेंगे, ये भी सही। फिफ्थ, ग्लूकोमा रोग एक कैंसर रोग है। ग्लूकोमा रोग एक कैंसर रोग है, ये गलत है, क्योंकि ग्लूकोमा एक आई का रोग है, आई का एक बड़ी डिसीज़ है। यदि आई में कहना चाहिए ग्लूकोमा रोग होते हैं तो व्यक्ति कहना चाहिए इलाज नहीं कराएँगे समय पे तो वो अंधे भी हो सकते हैं, ब्लाइंड भी हो सकते हैं। तो फिफ्थ गलत है, क्लियर। सिक्स देखते हैं, human herpes virus. Human herpes virus से प्रोस्टेट कैंसर होता है, ये भी गलत। फिफ्थ और सिक्स गलत। Seven, human papilloma virus, human papilloma virus से सर्वाइकल कैंसर हो सकते हैं, ये सही है। आगे, मैलिग्नेंट कैंसर ज़्यादा हानिकारक नहीं है, जबकि बेनिग्न कैंसर बहुत ही हानिकारक है, ये गलत। कैंसर सामान्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं बिनिग्न और एक होता है मैलिग्नेंट। तो आप लोग को मैं पढ़ाते समय बताया था, जो बिनिग्न होते हैं वो कम हानिकारक होते हैं, जिस जगह पर यदि हुए हैं तो वो वहीं पर प्रेजेंट रहते हैं, ये नहीं फैलते हैं। लेकिन जो मैलिग्नेंट कैंसर होते हैं शुरुआती दौर में जिस जगह पर होते हैं वहीं पर रहते हैं, लेकिन बाद में कहना चाहिए ये गल कर गिरने लगते हैं और ब्लड सर्कुलेशन के माध्यम से पूरे शरीर में चले जाते हैं और आगे चलकर कहना चाहिए ये पूरे शरीर में फैला सकते हैं। तो मैलिग्नेंट कैंसर बहुत ही हानिकारक होते हैं। तो यहाँ पर आपको गलत उत्तर को बताना है, तो फिफ्थ गलत है, सिक्स गलत है और एट गलत है, तो उत्तर आ जाएगा यहाँ पर सी, उत्तर आ जाएगा सी, मतलब फाइव सिक्स एट क्या है, गलत है। क्लियर।
लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक कैंसर का सीधा कारण है? मोटापा, अपर्याप्त ऑक्सीजन आपूर्ति, हाइपरटेंशन, एथेरोस्क्लेरोसिस। तो इसका सामान्य उत्तर है ऑक्सीजन की कमी। यदि कहना चाहिए शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, यदि किसी सेल में ऑक्सीजन की पर्याप्त पूर्ति नहीं होती है तो उस सेल में कहना चाहिए कैंसर सेल होने की संभावना अधिक होती है, क्योंकि ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी तो वहाँ पर क्रेब्स साइकिल नहीं होती है, क्रेब्स साइकिल नहीं होती है और क्रेब्स साइकिल कहना चाहिए ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। तो उत्तर है अपर्याप्त ऑक्सीजन आपूर्ति। ठीक है जी। तो यहाँ पर कहना चाहिए ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज के अंतर्गत तीसरा टेस्ट भी समाप्त होता है। अब इसके अंतर्गत केवल एक टेस्ट जो फोर्थ टेस्ट है वो सिर्फ बच गया है, जिसका अध्ययन हम लोग अगले दिन करेंगे। ठीक है, तो आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल को लगातार सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। यदि किसी प्रकार की कोई समस्या है तो आप नीचे में कमेंट्स में ज़रूर लिखिए, आप लोगों को फ़ायदा निश्चित रूप से होगा। यदि आप ग्यारहवीं की स्टूडेंट हैं, बारहवीं की स्टूडेंट हैं, तो आप ग्यारहवीं बारहवीं बायोलॉजी के अध्ययन करते करते नीट का तैयारी करिए। यदि आप कहना चाहिए बारहवीं पढ़ चुके हैं और आप विशेष रूप से अध्ययन कर रहे हैं नीट का, तो आपसे मेरा एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे जो यूट्यूब चैनल है उसका वीडियो देखिए और यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको भी आप लोग हल करिए, प्रैक्टिस करिए। आपके पास जो पुस्तक है, जो रेफरेंस बुक है, जो एन सी ई आर टी का बुक है, उसका भी अध्ययन करिए, तो निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा और आपका जो बायोलॉजी में आप जितना टारगेट में अंक रखे हैं उससे आपको ज़्यादा अंक ही मिलेगा। और यदि आप पर्टिकुलर बारहवीं के अध्ययन कर रहे हैं तो यदि आप इतना कहना चाहिए विस्तृत अध्ययन करते हैं तो आप निश्चित रूप से बायोलॉजी में सौ में नाइन्टी फाइव नंबर लाएंगे आप। ठीक है जी। तो आज के लिए केवल इतना ही, कल पुनः अध्ययन करेंगे इसी चैप्टर का एक और जो टेस्ट बचे हैं उसको लेकर। ठीक है, तो आज के लिए केवल इतना ही। ओके।